Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं बिना लहसुन प्याज का और बिना चिकन का चाउमीन। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है। इसको बनाने के लिए हम कुछ वेजिटेबल लिए हैं। पत्ता गोभी है, मिर्च है, बीन्स है, सोयाबीन है, गाजर को कद्दूकस कर लिए हैं, शिमला मिर्च है और चाउमीन को उबाल कर हम छान कर उसमें हम रिफाइन को मिक्स कर लिए हैं। थोड़ा सा दो चम्मच, ज़्यादा नहीं। अब चलते हैं चाउमीन बनाने। सबसे पहले कढ़ाई को हम गरम कर लेंगे, उसमें तेल डालेंगे। दो चम्मच रिफाइन डाले हैं। रिफाइन को गर्म होने देंगे। सोयाबीन को हम छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिए हैं, वो हाथ से ही हो जाएगा। अगर आपके पास छोटा वाला है सोयाबीन तो ऐसे ही डाल सकते हैं। कढ़ाई मेरा गर्म हो गया है। अब हम इसमें सोयाबीन को डाल लिए हैं। अब इसको हम कुछ देर तक भूनेंगे। सोयाबीन मेरा भुन गया है। अब हम इसमें बीन्स डालेंगे, थोड़ी सी मिर्च डालेंगे। आप अपने हिसाब से डालें कितना तीखा खाना पसंद करते हैं। अब हम इसको थोड़ी देर भुनेंगे। इसको हम ज़्यादा नहीं भुनेंगे, तीस सेकंड तक भुनेंगे। अब इसमें हम शिमला मिर्च डालेंगे। चाउमीन में सब्जियाँ कच्चा ही थोड़ा अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा पका हुआ अच्छा नहीं लगता है। अब इसमें हम पत्ता गोभी डालेंगे। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। इसमें हम सेंधा नमक का प्रयोग किए हैं। सेंधा नमक डाले हैं आधा चम्मच, आप अपने हिसाब से डालें। इसमें आधा चम्मच चीनी डाले हैं, आधा चम्मच अजीनोमोटो। अब हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे। अब हम इसमें चाउमीन डालेंगे। चाउमीन डाल करके इसको हम उलट पुलट कर चलाते रहेंगे। इसको हम दो मिनट तक भूनेंगे। आप चाहें तो इसको बीच से कट कर सकते हैं, वैसे चाउमीन छोटा छोटा हो जाएगा। इसमें आधा चम्मच गोल की पाउडर डालेंगे। ये बिना सॉस का बना रहे हैं, आप चाहें तो ऊपर से इसमें सॉस डालकर खा सकते हैं। ये मेरा चाउमीन बन के तैयार है।
ये हक्का नूडल बनाए हैं। अब हम बनाएँगे ग्रेवी वाली। इसके लिए हम वही कढ़ाई में डेढ़ चम्मच तेल डाले हैं। अब हम इसमें फिर से सोयाबीन डाले हैं। सारा वेजिटेबल वही रहेगा, प्रोसेस भी लगभग सेम रहेगा। लास्ट में थोड़ा सा अंतर रहेगा क्योंकि ये ग्रेवी चाउमीन हम बनाने जा रहे हैं। सोयाबीन को थोड़ा हम भूनेंगे। अब इसमें हम बीन्स डाले हैं, हरी मिर्च, शिमला मिर्च। अब हम इसको थोड़ा सा भूनेंगे। सेमी फ्राई करना है, ज़्यादा इसको नहीं भूनना है। अब हम इसमें पत्ता गोभी डालेंगे। वेजिटेबल का क्वांटिटी कम और ज़्यादा आप अपने मर्ज़ी से कर सकते हैं। इसको भी थोड़ी देर हम भूनेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच चीनी डाले हैं। थोड़ा सा सेंधा नमक, हम लोग सेंधा नमक खाते हैं इसलिए इसमें सेंधा नमक डालें। आप जो खाते हैं वो डाल सकते हैं। आधा चम्मच अजीनोमोटो डाला है। इसको हम लगभग दो मिनट तक भूनेंगे ताकि सब्जियाँ थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए, भुन जाए। दो मिनट हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। जितना आपको ग्रेवी चाहिए आप उतना इसमें पानी डालें। अब इसको हम अच्छे से उबाल आने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच गोल की पाउडर। इसको हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे। डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लोर को नॉर्मल पानी में घोल कर रख लेंगे। अब हम इसको मिक्स करेंगे। इसको हम एक से डेढ़ मिनट तक पकने देंगे। उसके बाद ये बनके तैयार हो जाएगा। वेजिटेबल भी लगभग पक चुका है। बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसको एक बार ज़रूर बना कर देखें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। आप इसमें ग्रेवी आप अपने पसंद से रख सकते हैं, मोटी या पतली जैसे भी आपको पसंद है।
ये लगभग बन के तैयार है। अब इसमें हम डालेंगे कद्दूकस किया हुआ गाजर। गाजर को कद्दूकस करके डालने पर उसका कलर बहुत ही सुंदर आता है। आप देख सकते हैं, इसका कलर और भी सुंदर हो गया है। अब ये बन के तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे। पहले चाउमीन को एक प्लेट में जिसमें भी आपको खाना है उसमें रख लीजिए। बस ऊपर से इसका ग्रेवी को डाल दीजिए। बस अब आप खा सकते हैं। Thank you for watching.